हेलो गाइज, मैं पायल, वेलकाम टू डी एंडी न्यूज, हर एक दिन की नए खबरे पाने के लिए इस चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए दोस्तों कहा जाता है कि शादी सही उमर में कर लेनी चाहिए, लेकिन इन दिन अपने केरियर को लेकर हर कोई चिंतित रहता है ऐसे में शादी करके खुद को कोई बानरा नहीं चाहता खासकार बॉलिवूड सेलिबर्टीज ऐसे में कुछ सेलेप से कलंबी उम्र के बाद शादी के बंदन में बनते हैं ऐसे में कई अब नीतिया जो लगवक 40 साल के उम्र में शादी के बंदन में बनती ऐसी अब नीतियों के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं बॉलिवूड एक्रिस प्रिती जिन्टा ने 29 परवरी 2016 को शादी की थी जिसमें प्रिती ने शादी की थी उसमें उनकी उम्र 41 साल थी प्रिती ने जीन कुड नाइफ से काफी गुपचब तरीके से शादी की थी कल होना हो वीर जारा जैसी सुपर हिट फिल्में देने वाली प्रिती ने लंबे शमें तक बिजनसमें नेस वाडिया को डेट किया जिसके बाद दोनों की बीच कुछ अनबन हुई और प्रिती ने जीन से शादी कर ली नमबर दो उर्मिला मातोंकर रंगीला जुदाई जैसी फिल्में बॉलिवूड को देने वाली एक्ट्रेस उर्मिला मातोंकर ने 42 साल के उमर में शादी की थी और मिला ने बिजनसमेन और मॉडल मोसी नकतर से शादी की और मिला की शादी भी कुपचुप तरीके से हुई थी इनकी शादी के बादाई तस्वीरों से पता चला कि और मिला शादी के बंधन में बन चुकी है मनीशा कोईराला भी 40 साल की उम्र में शादी के बंदन में बंदी थी उन्होंने नेपाल के बजनस्में समराट तहल से साल 2010 में शादी की थी हलाकि दोनों की शादी ज़्यादा दिन तक नहीं चल पाई और दो साल बाद यानी साल 2012 में दोनों ने तलाक ने लिया था नमबर चार नीना गुपता आईश्मान खुराने की फिल्म बदाई हो से चर्चाओ में एक्ट्रिस नीना गुपता का जीवन हमेशा से ही चर्चाओ में रहा है नीना ने चोवण साल की उम्र में साल 2008 में विवेक महरा से शादी की थी हाला कि नीना ने लंबे शमय तक वेस्टन जीज के किर्केटर विव्यान रिचर्ड्स को डेट किया बॉलिवूर्ड की जानिमानी अबिनीतरी सुआसनी मुले उम्र दराज दुलहन की लिष्ट में शामिल है सुआसनी लंबे समय तक रिलेशन्शिप में रही लेकिन 1990 में उनका रिलेशन तूट गया उसके बाद लंबे समय तक वो सिंगल ही रही इसके बाद 16 जनवरी 2011 में सुहासनी ने अतुल गुडो से शादी की शादी के समय सुहासनी वे अतुल दोनों की उम्र साथ साल से ज़्यादा थी